हलो फ्रेंड्स वेल्कम तू माई चैनल लता संतानी क्रियेशन्स आज मैं आप लोग के साथ कंटोला की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ इसे ककोरा, खेकसी और स्पाइन गार्ड भी कहते हैं कंटोला बारिश के दिनों में ही मिलता है और बहुती कम टाइम ही मिलता है इसमें काफी सारे निउट्रिशियन्स होते हैं तो जब भी मिले इसे लेना न भूले यहां मैंने 500 ग्राम कंटोला लिया है कंटोला के दोनों किनारा को हटा देंगे और फिर दो हिस्तों में कट कर लेंगे इसे तीन से चार बार पानी से धो लिया है इसमें कड़क बीजों उन बीजों को हटा दें और लाल रंग के बीजों उने भी फोक की सायता से हटा दें कंटोला का स्वात कुछ अलग ही होता है इसे काफी लोग पसंद नहीं भी करते और आज मैं आप लोगों को चटपटी रेसिपी बताने जा रही हूँ इससे आपको पसंद ना भी आये तो भी आप स्वात दे कर खाएंगे कैसान करके कड़ाई रखेंगे उसमें मंगफली डालेंगे उसके सिख जाने के बाद उसमें थोड़ी सौंप डालेंगे और थोड़े तेल डालेंगे खस खस डालेंगे हलका सिख जाने के बाद इसे उतार लेंगे और ठंडा होने के बाद ग्राइंड करेंगे जब तक मसाला ठंडा हो तब तक हम कंडोला को फ्राय कर लेते हैं ये कड़ाई रखेंगे उसमें तेल डालेंगे और उसमें कंडोला डालकर मेडियम फ्लेम पर इसे सेख लेंगे वीच वीच में कटन तोला को चलाते जाएंगे मसाला ठंडा हो गया है अब इसे ग्राइंड करेंगे ग्राइंडर जार में इसे डालेंगे और एक चमच गुर डालेंगे एक चम्मच रूफ्टेट जीरा पॉटर डालेंगे, वन इस्पॉन लाल मिर्श पॉटर डालेंगे, और हाफ इस्पॉन हल्दी पॉटर डालेंगे, तो इस्पॉन सुखा धनिया पॉटर डालेंगे, और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, इन सब को ग्राइंड कर लेंगे, अब चलिए चलते हैं कंटोला की ओर कंटोला फ्राय हो रहे हैं लगबग 7-8 मिनट में कंटोला अच्छी तरह से फ्राय हो गए हैं एक बार इन्हें चेक कर लेते हैं गले हैं या नहीं अच्छी तरह से कट हो रहे हैं इसका मतलब ये गल गए हैं अब इसे निकाल लेंगे, अब बचे हुए तेल में राई डालनी है और राई के चटकने पर दो टमाटर की प्यूरी डालनी है, टमाटर को चलाते हुए पकाना है, फ्रै की हुए कंटोला में ग्राइंड किया हुआ मसाला डालेंगे और मिक्स कर लेंगे, और जो मसाला बच अच्छी तर और रेया है देखिए तेल छूटने लगा है, अब इसमें स्वादन independence और नमक बचा हुए मसाला डालेंगे, इसे mix करते हुए चलाएंगे मसाला अच्छी तर से mix हो गया और तेल भी अलग separate होने लगा है, अब इसमें कंडोला मिक्स कर लेंगे, उन्हें रस्ог करके धकन लगाके दो मिनट पकाएंगे इससे अच्छी तरह से मसाला मिक्स हो जाएगा दोस्तों अगर आपको ऐसी इंट्रिस्टिंग रेसिपी देखनी हो तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करन ना भूले क्योंकि यह टोटली फ्री है बेल आइकान को आन रखिएगा इससे मेरे आने वाले वीडियो की नूटिपिकेशन आपको मिलती रहेगी दो मिनट बाद इसे खोल कर देखेंगे देखिए कितना अच्छी तरह से कलर आया है और यह बहुत ही टेश्टी बना है क्य मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई थैंक्स पार वाचिंग